उत्तराखंड में चौदह फरवरी को दूसरे चरण में मतदान होना है, जिसके लिए निर्वाचन विभाग पूरी तैयारियों में जुट गया है। ये मतदान पूरी तरह शांतिपूर्ण और पारदर्शी तरीके से हो, इसके लिए सुरक्षा व्यवस्था पहली प्राथमिकता होगी। लिहाजा विभिन्न जिलों में सुरक्षा टुकड़ियों द्वारा फ्लैग मार्च निकाले जा रहे हैं। उधम सिंह नगर के जसपुर इलाके में भी जिलाधिकारी युगल किशोर पंत और एस एस पी बरिंदरजीत सिंह ने सुरक्षा टुकड़ियों के साथ शहर में फ्लैग मार्च किया और लोगों से कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल फॉलो करने की अपील की। साथ ही चौदह फरवरी को होने वाले मतदान में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लोकतंत्र के इस उत्सव में भाग लेने की अपील की।
क्योंकि अभी चौदह फरवरी को मतदान है और साथ साथ अभी ओमिक्रॉन का भी जो तेज वेव है वो भी आई हुई है और हमने जशपुर शहर में फ्लैग मार्च किया है और ये फ्लैग मार्च एरिया डोमिनेशन के लिए किया जाता है और जो बाहर से फोर्स आती है उसको एरिया दिखाया जाता है कि ये ये शहर हैं, ये कस्बे हैं, ये मोहल्ले हैं। और इसके साथ साथ एक अपील होगी कि जितने भी लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं वो मास्क पहन के आएँ, सामाजिक दूरी रखें, क्योंकि ओमिक्रॉन का खतरा अभी टला नहीं है पूरी तरह से। और इसके साथ साथ क्योंकि जो चौदह फरवरी को हमारा जो महात्योहार है मतदान का, सभी लोगों से अपील है कि अधिक से अधिक संख्या में सभी मतदान
गोरखपुर में भी दो हज़ार उन्नीस का यहाँ का चुनाव देखा जाए तो साथ साथ ये विशेष निर्देश जो चुनाव के लिए, लेकिन इसमें जो है संवेदनशील एरिया होने के कारण जसपुर हमारा इंटर स्टेट बॉर्डर भी है, बिजनौर से कुछ मुरादाबाद से एरिया हमारा जुड़ता है, तो हम लोग कोऑर्डिनेशन में हैं और आज एक कंपनी एस एस बी और एक कंपनी पी ए सी, दो कंपनियों के साथ यहाँ मार्च किया गया है। और हमारी सबसे अपील है, कुछ लोग अभी भी हमने देखा मार्च के दौरान मास्क कम पहन रहे हैं तो उसके चालान किए गए हैं। और आगे आगे जो है कोविड गाइडलाइंस इसमें महत्वपूर्ण रहेंगी, क्योंकि विशेष निर्देश हैं कि कोविड गाइडलाइंस के अनुरूप ये चुनाव कराए जाने हैं। इसके अलावा जो ई सी आई की गाइडलाइंस है उसके अनुरूप गैंगस्टर, गुंडा, एक सौ दस जी, एक सौ सात सोलह, ये सारी कार्रवाई जो संवेदनशील हमारे एक्टिव जिले हैं उनकी कार्रवाई की जा रही है। और जो भी राजनीतिक दलों के जो इश्यूज हैं उनको सही गाइडलाइंस के से उनको अवगत कराया जा रहा है और शांतिपूर्ण चुनाव कराने के लिए ये आज फ्लैग मार्च किया गया है।
उत्तराखंड बागेश्वर जिले में चुनाव की तैयारियां तेजी के साथ चल रही हैं। मतदान कार्मिकों को ई वी एम का प्रशिक्षण दिया जाना शुरू हो गया है। आगामी चौदह फरवरी को उत्तराखंड में मतदान होना है, लिहाजा प्रशासन मतदान कार्मिकों को अभी से प्रशिक्षण देना शुरू कर रहा है ताकि मतदान के दिन किसी प्रकार की कोई परेशानी उत्पन्न न हो। लिहाजा ट्रेनर मतदान कार्मिकों को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रशिक्षण दे रहे हैं। जिला निर्वाचन विभाग अभी कई दिनों तक कर्मचारियों को कई चरणों में प्रशिक्षण देगा, जिसमें electronic voting machine, V V PAT, B U और सी यू की जानकारी देगा।
विधानसभा चुनाव के बीच बड़ी खबर सामने आ रही है। हरक सिंह रावत के सियासी हलचल के बाद भाजपा से एक और खबर आ रही है। अब पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया। बाकायदा उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा को पत्र लिखकर वर्ष दो हज़ार बाईस का चुनाव न लड़ने का आग्रह किया है। त्रिवेंद्र सिंह रावत ने अपने पत्र में कहा कि युवा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व में वे फिर से उत्तराखंड में भाजपा सरकार लाना चाहते हैं, इसलिए वे चुनाव में लड़कर पूरे प्रदेश में भाजपा की सत्ता वापसी के लिए काम करने के इच्छुक हैं। इसलिए उनके चुनाव न लड़ने के फैसले को स्वीकार किया जाए। आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए कांग्रेस भाजपा को हर कदम पर घेरने की कोशिश में जुटी हुई है। हल्द्वानी में आज कांग्रेस नेता यशपाल आर्य ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भाजपा की केंद्र और राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधा। इस दौरान कांग्रेस ने एक बुकलेट भी जारी की, जिसका नाम है आमदनी ना हुई दोगुनी दर्द सौ गुना। कांग्रेस नेता यशपाल आर्य ने कहा कि पिछले पांच सालों में किसान की आमदनी दोगुनी ना हुई, जबकि दर्द सौ गुना बढ़ गया। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने किसानों की आय दोगुनी करने का वादा किया था, लेकिन किसानों के साथ सिर्फ छलावा हुआ और कुछ नहीं। लिहाजा ये बेहद दुर्भाग्य की बात है कि केंद्र सरकार ने किसानों को साफ झूठ बोला। दो हज़ार सोलह में किसानों की आय दोगुनी करने की घोषणा तो कर दी गई, लेकिन साल दर साल किसानों के साथ कुठाराघात किया गया और किसानों की आय दोगुना करने की अपेक्षा दस गुना कम कर दी है। इसीलिए पांच राज्यों में चुनाव के दौरान वोट की चोट ही किसान विरोधी भाजपा सरकार को सच का आईना दिखाएगी और भाजपा की हार ही पांच राज्यों में किसान की जीत होगी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के और केंद्र सरकार के, राज्य सरकार के जो जनता के साथ किया है, किसानों के साथ उन्होंने किया है, उसका लेखा जोखा है। संक्षिप्त में कहना चाहूँगा कि भारत में जो महंगाई के सरकार द्वारा महंगाई के खिलाफ आवाज़ उठाने का काम जब पहले दो हज़ार चौदह में जोर शोर से किया करते थे, आज उन्होंने महंगाई को चरम सीमा पर ला खड़ा किया है। महंगाई आसमान को छू रही है, जनता त्रस्त हो चुकी है, हर वस्तुओं के दाम बढ़ गए हैं, गरीब को रोटी नसीब नहीं हो रही है। और किसानों के साथ जिस तरह से जाति जुल्म इस सरकार में हुए हैं, केंद्र सरकार ने किए हैं, उस बर्बरतापूर्ण कार्रवाई जो की है उसको हिंदुस्तान के इतिहास में देखने को नहीं मिलता। लोकतांत्रिक लोकतंत्र में ऐसे बर्बरतापूर्ण कृत्यों की कई जगह नहीं है। तो जनता जनता दो हज़ार बाईस में उन्होंने कहा था कि हम किसानों की आय को दुगना करेंगे, किसानों की आय जरूर दुगनी तो नहीं हुई, लेकिन किसानों के साथ जिस तरह से हमले हुए हैं, काला कानून थोपने की कोशिश की गई है और आखिरकार डर की वजह से, चुनाव चुनाव में पराजय की डर की वजह से इन्हें वो काला काले कानून, तीन कानून वापस लेने पड़े।
उत्तराखंड राज्य में पिछले सात महीनों के बाद कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, तो वहीं बुधवार को सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए प्रदेश भर से चार हज़ार चार सौ दो कोरोना संक्रमण के नए मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी हेल्थ बुलेटिन के अनुसार आज यानी बुधवार को प्रदेश भर में चार हज़ार चार सौ दो नए कोरोना संक्रमण के मामले सामने आए हैं, जो कि बीते दिनों से काफ़ी अधिक हैं। इसके साथ ही पिछले चौबीस घंटे के भीतर प्रदेश भर में एक हज़ार नौ सौ छप्पन लोग कोरोना संक्रमण से ठीक हो चुके हैं। इसके साथ ही छह संक्रमित मरीजों की मौत हुई है। हालांकि अब तक उत्तराखंड में सात हज़ार चार सौ छप्पन लोगों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य विभाग के हेल्थ बुलेटिन के अनुसार राज्य में बाईस हज़ार नौ सौ बासठ एक्टिव केस हैं, तो वहीं चौबीस घंटे के भीतर सबसे ज़्यादा देहरादून जिले में सोलह सौ अठहत्तर नए केस सामने आए हैं। इसके साथ ही नैनीताल जिले में पाँच सौ बयानवे, बागेश्वर जिले में एक सौ अड़तालीस, चंपावत जिले में पिचहत्तर, उत्तरकाशी जिले में अड़तीस, हरिद्वार जिले में छह सौ चौरानवे, अल्मोड़ा जिले में दो सौ पच्चीस, रुद्रप्रयाग जिले में सोलह, पिथौरागढ़ जिले में एक सौ तेईस, टिहरी जिले में एक सौ छब्बीस, चमोली जिले में तिहत्तर, पौड़ी जिले में दो सौ अड़तीस और उधम सिंह नगर जिले में तीन सौ छिहत्तर केस आए हैं। तो वहीं बीते दिन यानी मंगलवार को प्रदेश भर में चार हज़ार चार सौ बयासी नए मामले सामने आए थे। हालांकि प्रदेश में लगातार बढ़ रहे कोरोना वायरस के मामलों को देखते हुए स्वास्थ्य महकमा लगातार व्यवस्थाओं को मुकम्मल करने में जुटा हुआ है, तो वहीं उत्तराखंड शासन सख्त से सख्त कदम उठाए जाने की बात कह रहा है।